हाँ तो बेटा फोर्टीन क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है? The ratio of force between two charges in vacuum at a certain distance apart to that between the same charges at same distance a medium of permittivity epsilon r. यानी उसने बोला कि पहली बार जो फोर्स लग रही है वो बेटा वैक्यूम के अंदर लग रही है ना, वैक्यूम के अंदर फोर्स लग रही है। दूसरी बार फोर्स किसमें लग रही है? एक मीडियम के अंदर लग रही है बेटा, मीडियम का, है ना, एप्सिलॉन मीडियम का बेटा उसने कितना दे रखा है? एप्सिलॉन दे रखा है। और बेटा एयर के लिए, एयर के लिए तो कितना होता है? एप्सिलॉन नोट होता है। तो यानी अपने को लिखना है यहाँ पे F of air divided by F of medium, इसने अपोजिट पूछा हुआ है। चलो बताओ एफ ऑफ एयर की वैल्यू क्या लिखूंगा? क्या one by four pi epsilon naught Q one Q two by R square लिख दूंगा। अपॉन मीडियम के लिए बेटा लिखूंगा तो मीडियम के लिए क्या लिख दूंगा? One by four pi epsilon medium, epsilon medium अब उसने एप्सिलॉन ही दे रखा है, और यहाँ पे क्या लिख दूंगा? Q one Q two by R square. तो बेटा ये सब कुछ कैंसिल आउट हो जाएगा, यहाँ पे एप्सिलॉन ऊपर चला गया और एप्सिलॉन नॉट नीचे आ गया, तो ये अपने पास बन जाएगा epsilon divided by epsilon naught, यानी बेटा रेशो ये बनेगा। तो आंसर बेटा इसका कौन सा होगा? इसका अपने पास आंसर आ जाएगा थर्ड, थर्ड ऑप्शन इसका करेक्ट है, ठीक है। चलिए अब ज़रा फिफ्टींथ क्वेश्चन देखते हैं बेटा। फिफ्टींथ क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है? An electron moves over a metal tube variable cross section, the velocity of electron when it approaches the neck. मतलब कहने का मतलब जब ये इस नेक के पास पहुंचेगा तो बेटा उसने पूछा कि इसकी वेलोसिटी जो है वो we note से ज़्यादा हो जाएगी, we note से कम हो जाएगी, इक्वल रहेगी। तो बेटा इस क्वेश्चन को तुम दो तरह से समझ सकते हो। पहली बार तो ऐसे समझो कि इसका मेन रीज़न है इंडक्शन, कि अपने पास जो है उसने डायग्राम कुछ ऐसे दे रखा था, ठीक है, और बीच में बेटा अपने पास कौन मूव कर रहा है? इलेक्ट्रॉन। ये इलेक्ट्रॉन मूव करेगा तो बेटा इलेक्ट्रॉन नेगेटिव चार्ज है, और ये जो ट्यूब है ये बेटा मेटेलिक ट्यूब है, ये मेटल की है। तो क्या एक मेटेलिक ट्यूब और एक इलेक्ट्रॉन यानी एक चार्ज पार्टिकल के बीच में, पॉइंट चार्ज के बीच में क्या इंडक्शन हो सकता है? हो सकता है। भाई यहाँ पे मेटल है तो मुझे बताना ज़रा, ये नेगेटिव चार्ज इलेक्ट्रॉन है तो बेटा वो यहाँ पे सामने वाली सरफेस पे कितना चार्ज प्रोड्यूस करेगा? ये प्रोड्यूस करेगा पॉजिटिव। तो ये प्लस वाला चार्ज इस इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा? अपनी ओर अट्रैक्ट करेगा एफ फोर से। ये प्लस वाला इस इलेक्ट्रॉन को क्या करेगा? अट्रैक्ट करेगा एफ फोर से। तो बेटा एक एफ फोर्स इधर, एक एफ फोर्स इधर और एक एफ फोर्स इधर, तो बेटा इनका जो रिजल्टेंट आएगा वो किधर आ जाएगा? बीच में। तो रिजल्टेंट बेटा आ जाएगा बीच में, यानी नेट फोर्स बेटा इस डायरेक्शन में लगेगी। तो बेटा अगर इस डायरेक्शन में फोर्स लगेगी तो ऑब्वियस सी बात है इसकी वेलोसिटी की वैल्यू क्या हो जाएगी? इंक्रीज हो जाएगी। यानी जब ये इस नेक में से पास करेगा तो इसकी वेलोसिटी क्या आएगी? We note से ज़्यादा, ठीक है। और वैसे भी बेटा तुम समझो कि इलेक्ट्रॉन का केस वैसा ही होता है जैसा एक पाइप के अंदर पानी वाला केस होता है। एक पानी के लिए हम क्या लिखते हैं कि भाई इक्वेशन ऑफ कंटिन्यूटी क्या बोलते हैं कि A into V equals to constant. भाई जहाँ पे पाइप का एरिया कम होता है वहाँ पे पानी की वेलोसिटी बेटा क्या हो जाती है? ज़्यादा हो जाती है। पाइप का एरिया कम तो पानी की वेलोसिटी ज़्यादा। वैसे ही जहाँ पे अगर कहीं इलेक्ट्रॉन, एक वायर के अंदर इलेक्ट्रॉन फ्लो कर रहे हैं तो जहाँ पे एरिया कम होगा वहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स का फ्लो क्या होगा? ज़्यादा होगा। तो जहाँ पे एरिया कम है वहाँ पे उनकी वेलोसिटी क्या हो जाएगी? ज़्यादा हो जाएगी। तो इससे भी देखा जाए तो बेटा we note से ग्रेटर आ जाएगा।